मोको कहां ढूंढे रे बंदे मैं तो तेरे पास रे ना मैं मंदीर ना मैं महजित ना कावे कैलास में खोजी कर तुरंत मिल जाऊं पलभर के तालास में कहत कबीर सुन भाई सादो हर सांसों के सांस में कबीर का यह दोआ साधारन नहीं इन दों पंक्तियों में सारा सार चुपा हुआ है इस्वर की खोज हमें मंदिर महजित गिरजाग तक नहीं रखना चाहिए अगर आप इस्वर की खोज करना चाहे तो अपने सांसों में देखो इस्वर भही प्याँ और मैं तो कहता हूँ कि इस्वर तो तुम्हारे घर में है पंगले इस्वर तेरे घर में है मात और पिता के रूप में व्याप्त है इस्वर अगर तु सच में इस्वर को देखना चाहता है तो मात पिता को देख जो भी इंसान मात पिता के कर्मों में अपने जहान को गिराता है वो दुनिया के सारे सुखों को प्राप करता है जो वेक्ति या जो विजार्थी अपने मात पिताओं के इच्छाओं को पुरा करता है वही दुनिया का सबसे बड़ा धन्य इंसान होता है इसलिए कहां मंदीर महजीत खोलता है तो इस स्वर तो तेरे कर्मों के पास व्याप्त है अगर ये खुश नहीं तो तू भी खुश नहीं रह सकता इसी वचनों के साथ मैं संजीब किवारी आज का ये वीडियो सुरू करता हूँ और ठांग है ये बात क्यों बात नहीं ये सिर्टिष्ण के मूँ से उद्गुम निकलता हुआ एक ऐसा सब्द है जो आज हमारे जिन्दगी को साथ कैसा जाएगा मापिता की चरणों में सारा दुनिया व्याप्त है इस बातों को कभी सिर्टा से ना लो क्योंकि अगर तू अपने मापिता के से अलग जिन्दगी जीने का प्यास करेगा तो अपने जिन्दगी को कभी भी सफर प्रात नहीं करेगा तो जन्माश्चुमी के इस उसर प्रम है संजीक्ति वारी आप सबी स्वागत करता हूँ वेल्कम की जानते हैं कि जन्माश्चुमी है और जन्माश्चुमी में मैं कुछ अलग करने वाला हूँ और सिर्टिष्ण के बातों को मैं सिर्वब करने से पहले आपको ये निवेदन करना चाहूँगा कि आप कित्या करके इस वर्थ आपके अंदर है आपके घर में ब्याप्त है मात पिता और गुरु के रूप में ब्याप्त है और इहें कभी भी किसी प्रकार का कश्ट न दे भावना सारेरिक तो अलग चीज भावना के दिश्टी कोन सभी में कश्ट न देने का प्यास करें प्रित्रानाए साधुनाम निना साय चा दुस्कृताम धर्म संस्खा पड़ाय चा संभवामी युगे-युगे स्रीकृष्णी ने गीता में जो कथन कहा है सारा दुनिया इसे अनुसरांग करता आ रहा है आज गीता का पुछ हर जगह व्याप्त है अतर स्रीकृष्णी की इसी दोहे के साथ मैं संजीतिवारी जिएटी इंटिट्यूट ऑफ साइंस से सरपथम जर्माश्मी के सुब आप सबी देश के रिवास्यों का स्वाधत करता हूं अभिनन्दम करता है श्रीकृष्णी के दिये गए संदेश आज हमारे लिए बहुत अस्तर तक सार्थक साबित हुए है श्रीकृष्णी जिस परकार हमें अपनी स्लोकों को दिया वो हमें अपने जिंदगी में उतारने की जुड़त है जिस प्रकार मैंने रामायन में कहा था कि रामायन हमें भाई के भाई के परती संबन्थ, मात्र के पुत्र के परती संबन्थ, पिता के पुत्र के परती संबन्थ तथा गुरु जणों के सिद्से के परती संबन्थ को दर्साता है उसी प्रकार सिर्किष ने हमें जिन्द की जीने का एक बड़ा सबक देता है। राम ने एक पत्नी वट्थ को दर्साया, तो सिर्किष ने प्रेम को निश्चलता भड़ी जिन्द की जीने की राह को बताया। सिर्किष ने नारी की अस्तित्य की रख्षा करने के लिए एक बहुत बड़ा संकल्प लिया। जिसके कारण सोलह हजार लड़कों के सोसन से मुप्त कराकर उंगें पूरी तरह आजाद कराया। सिर्किष ने से हमें बहुत कुछ सबक सिखने को मिलता है। सिर्किष ने कभी भी अन्याय का साथ नहीं दिया। उन्होंने हमेशा सोसन के विरुद्ध कारी किया। यही कारण है कि उन्होंने सरपर्थम अपने फुफेरे भाई सिसुपाल का वद्ध कर दिया। उन्होंने यहां तक कि कंश का विवद्ध इन्हीं कारणों से किया उन्होंने कभी भी सोशन का साथ नहीं गिया हमेज सभी कृष्ण से बहुत कुछ सीखना जरू है हम जानते हैं कि आज का नया यूपिड़ी यूपिड़ी कि प्रकार नसा के लत्में पुरी तरफ बरबाद होके जाता है नसा हमेशा ही हमें गलत रास्तों में ले जाता है सब कुछ दाओं मिला ला देता है यहीं चीश्व कि ने अपने समय के काल में दर्थाया किस परकार से नसा अपने भाईयों के द्वारा किये जाने पर नसा थर तरीका का संबाव हुए जुए में सब कुछ दाओं पे लगाने पर पांडों ने द्रोग्दी को खोया जिसका प्रणाम चीरहनां के देखने को मिला उन्होंने यह बात को दर्थाया कि आज का युवापिड़ी इ और कब क्या ना बोलना चाहिए ये चीज़ भी हमें स्रुक्रिष्ण यानि महाभारत से सीखने को मिलता है अपने खुल बधू को अपने समाज में कैसा रहना चाहिए इसकी भी सबक हम महाभारत पे सीखते हैं दुरुपदी द्वारत दुर्योधन को यह बोला कि अंधे का पुत्र अंधा होता है ये समाज पे एक बहुत बड़ा च्छाप है कि हमें अपने बड़ों के साथ कैसा विवार करना चाहिए दोस्ती का निर्वाहन भी हमें स्रुक्रिष्ण सही सीख्या की जुरत है स्रुक्रिष्ण ने जिस परकार अपने भाई अपने मित्र सुलामा के साथ किया और ग्रोपदी के साथ जिस परकार उन्होंने उधारन दिया वो आज का समाज उसे अनुस्वरन करने लायक है उधको भी हर हाल में टालना चाहिए स्रुक्रिष्ण ने समुचे प्रयास किये कि वहावारत की यूध ना हो इसके लिए उसमें अपनी पक्ष को भी रखा यह आज समय के लोगों को इससे शीखना चाहिए कि किस परकार के वक्त हमें कैसा हालात में कैसा काम करना चाहिए स्रीक्रिष्ट ने अपनी पूरी जिंदगी में कुछ न कुछ सिख्षा प्रणा देने की प्रयास्की अगर यूध अटल हो अगर लगे कि वो नहों रुके तो उसमें पुरी तरह अपने आपको जोग देना चाहिए स्रीक्रिष्ट ने जो स्लोक कहा कर्मने वाधिकार रस्ते मां फलेशू कराकचना मां कर्म फर्ण है तो वो मां तो संगे सक्रमनी यानि हमें हमेशा अपने कर्म के पर्दी अगरस्त रहना चाहिए अभी अत्यधिक हमारे युवाफिली अपने कर्म के पर्दी काफी पुंजित होते हैं कर्म करने से पहले ही सोचने ही लगते हैं कि कास इसका प्रणाम क्या हो प्रणाम को तो इस्वर देने वाले हमें अपने कर्म के पर्दी अगरस्ता रगना चाहिए पूरे स्रिक्ष्ण ने पूरे महाभारत और अपने गीता में जो लिखा वो आज के समाज को पदापन करने की जुरत है। पूरे महाभारत और गीता से देखने को मिलता है। रामायन का एक सबसे बड़ा कमी यह रहा कि उसकाल में हमें बहन और बेटियों के प्रति समाज में कैसा समाज में कैसा उसका समंध होना चाहिए उसको नहीं दर्शाया गया। उसको पूरी तरह हमें स्रिकृष्ण के उस रोप में जो कि द्वापन का समय माना जाता है। उसमें दर्शाया गया। उसमें यह भी दिखाया गया 21 परकार बेहन और वेटियों के बीच समंध होना चाहिए। इस परकार मैं आज का स्रिकृष्ण का इस सोब बॉसक पर फिर से आप सबी लोगों को उविन नन करता हूँ और यह प्रयास करता हूँ कि सारे लोग स्र। कि इस रोप को दर्सन करें और हमें सुनिट कृष्ण को इस्वर मांते हुए उन्हें उनके बताए राहों को अनुसरन करना चाहिए जैस सरे कृष्ण